प्रदेश के कवर्धा जिले अंतरगर्थ पंडरिया ब्लाक के मठपुर गाउं में 50 बैगा आदिवासी परिवारों के घरों को वन विभाग पुलिस एवं दवंगो द्वारा आग के हवाले कर दिया गया है आपको बता दें कि कवर्धा जिला मुख्य मंतरी के ग्रह जिले अंतरगर्थ आता है जहां आधी आबादी बैगा आदिवासी ओं की है इन दिनों बैगा आदिवासी ओं के साथ जानवरों जैसा सलूग किया जा रहा है उन्हें जबरिया वन विभाग के द्वारा मारा पिटा जाता है एवां उनके खेतों पर दबंगो द्वारा कबजा किया जा रहा है बैगा आदिवासी ओं ने बताया है कि पहले उन्हें बहरहिमी से पिटा गया जिसमें 30 से ज़्यादा बैगा महिलाए पूरूस बुरी तरह से घायल हो गया है उनके समानों को घरों से बाहर फेक दिया गया पस्वों को खदेड दिया गया फिर उन्हें पीकप टेक्टर में भरकर जबरन बेडबक्रियों की तरह डाल कर खदेड दिया गया नागा डबर के बैगा आदिवासी ने बताया की दबंगो का साथ पुलीस एवं वनिभाग देती रही पुलीस की मिली भगत है आदिवासी के अनुसार वनिभाग के द्वारा आसपास के गाँवालों को जमीन कपजा करने का अपवह ओड आया जाता है और उन्हीं गाँवालों को उन्के विर्दुंसा का महल तयार किया जाता है पचास घरों को तोड़े जाने के बाद इन दिनों बैगा अधिवसी परिवार जंगल में डर एवं भै के साहे में दर दर ठोकर खाने को मजबूर है